हेलो ख्रैम माइ नेम इस राकेस एंड यूर वाचिंग राकेसर की क्लास तोड़े आएम गॉना टीच यू हाव तो यूज कैन सो कैन का पूरा यूज जाने के लिए इस वीडियो को अंतक जरूर देखिए आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर हिट कीजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिसन आपको विलकुल ताइम पर मिल जाए तो चलते हैं दोस्तों सुरुआत करते हैं इस वीडियो की और सीखते हैं तो जैसे की अगर आपने बताना हो अगर आप कोई भी काम करने की अगर आपके अंदर सक्ती है पावर है, कापसिटी है, एबिलिटी है, so that time you have to use can, right तो अगर आपने बताना हो कि मैं दौर सकता हूँ तो आप बताएंगे I can run तो अभी आप उसको कैसे बताएंगे, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं subject plus can plus v1 plus other word तो अगर आपने बोलना हो कि मैं इंगलिस बोल सकता हूँ तो आप बताएंगे I can speak English, वहाँ इंगलिस बोल सकता है तो बन जाएगा He can speak English, वे इंगलिस बोल सकते हैं तो बन जाएगा They can speak English, अगर हम इंगलिस बोल सकते हैं तो बन जाएगा अगर आपने बोलना हो कि मैं प्रॉलम फेस कर सकता हूँ तो बन जाएगा अगर तुम प्रॉलम फेस कर सकते हो तो बन जाएगा अगर आपने बताना हो कि हम प्रॉलम फेस कर सकते हैं तो बन जाएगा वी केन फेस दा प्रावलम अगर आपने बताना हो कि वे प्रावलम फेस कर सकते हैं तो बन जाएगा अगर आपने बताना हो कि वहाँ प्रावलम फेस कर सकता है तो बन जाएगा तो इसी तरह से आप इसको बताएंगे और इसी तरह से आप इसको बताएंगे और जब आपने इसका negative बताना हो कि मैं नहीं दौड सकता, मैं English नहीं बोल सकता, वहाँ English नहीं बोल सकता, तो आप उसको कैसे बताओगे, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, subject plus can plus not plus v1 plus other word, तो negative वाले sentence में आपने कुछ नहीं करना, just not you have put करना होता है, आपने जैसे कि मैंने आपको बताया कि तीसरे number पे not का use किया जाता है, तो यहाँ पे guys, जैसे अगर आपने बताना हो कि मैं problem face नहीं कर सकता, तो बन जाएगा, I cannot face the problem, but I can face the problem, don't worry, so अगर आपने बताना हो कि वहाँ problem face नहीं कर सकता, तो बन जाएगा, he cannot face the problem, हम problem face नहीं कर सकते, we cannot face the problem, तो इसी तरह से आप negative वाले sentence जो है बनाएंगे अगर आपने बताना हो कि मैं English बोल सकता हूँ I can speak English मैं English नहीं बोल सकता I cannot speak English अगर आपने बताना हो कि मैं problem फेस कर सकता हूँ तो बन जाएगा I can face the problem अगर नहीं कर सकता हूँ I cannot face the problem और जब आपने इसका interrogative यनि की question जब आपने इसका बनाना हो तो question किस तरह से बनेगा तो आप यहाँ पे देख सकते हैं can plus subject plus v1 plus other word तो जब आपने बताना हो कि जब आप किसी से पूछते हो कि क्या तुम English बोल सकते हो क्या तुम तेज पढ़ सकते हो तो आप उसको कैसे बताओगे तो जब आपने किसी को मान लो किसी से question करना हो कि क्या तुम English बोल सकते हो तो question बन जाएगा can you speak English क्या बनेगा can you speak English तो अगर आप बोल सकते हैं तो बन जाएगा yes I can speak English अगर नहीं कर सकते no I cannot speak English तो इसी तरह से आप इसको बताएगे question बनाना बहुत ही असान होता है अगर आपको अंसर देना आता है तो question बनाना बहुत ही असान हो जाता है तो ठीक है guys इसकी आप practice कीजिए और बहुत ही जल्दी आप English बोलना start कर जाओगे so अभी practice कैसे करते है so let me show you yes I can write the cycle but my sister cannot write the cycle can you speak English no I cannot speak English before but now I can speak English can you face the interview yes I can face the interview can you ride the bike I cannot ride the bike but my brother can ride the bike can you drive the bus no I cannot drive the bus but my friend can drive the bus can you lift the 100 kg no I cannot lift the 100 kg but he can he can lift the 100 kg can you take Momo yes I can take Momo can you fly the kite yes I can fly the kite can you face the problem yes I can face the problem can you speak in English yes I can speak English but before I cannot speak English but nowadays I can speak English can you study fast yes I can study fast can you play the chess no I cannot play the chess but my brother can play chess can you run fast can you go for money work yes I can go for money work but my brother cannot go for money work can you read fast no I cannot read fast but my brother can read fast can you drive the car no I cannot drive the car but my friend can drive the car can you play football no I cannot play the football but my brother can play the football can you lift the 80 kg no I cannot lift the 50 kg can you play the badminton yes I can play the badminton can you ride the bike yes I can ride the bike can you run after butterfly yes I can run after butterfly but my brother cannot run after butterfly can you play hockey yes I can play hockey but my my brother can't play hockey can you play chess yes I can play chess can you lift the table no I cannot lift the table but my brother can lift the table can you read fast yes I can read fast yes I can read fast can you speak in english yes I can speak english nowadays I am speaking english can you take tea no I cannot take tea but my sister take tea so guys so guys you can see you they can speak english so so you can practice and you can start स्टार्ट कर जाओगे सो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और सेर कीजिए तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में तब तक के लिए जै देव जै भर